तमाम राज्यों में vidhan sabha chunav संपन्न होने के साथ ही अब सभी राजनीतिक पार्टियों की नज़र अगले साल होने वाले lokasabha chunav पर टिकी हुई है। गौरतलब है कि bhajpa सहित congress उन राज्यों में ज़्यादा से ज़्यादा रैलियां करने पर जोर दे रही है जहां पर उनकी छवि कुछ खास कम है। हालांकि इसी बीच kolkata high court ने bhajpa को एक बड़ा झटका दे दिया है। दरअसल bhajpa ने 7 दिसंबर से पश्चिम बंगाल के कूच बिहार से एक rath yatra निकालने का प्लान बनाया था, जिसके बाद bhajpa के इस प्लान को पश्चिम बंगाल की राज्य सरकार की तरफ से अनुमति नहीं मिली, जिसके बाद bhajpa ने kolkata high court का दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन kolkata high court ने भी bhajpa को इस रैली की इजाज़त नहीं देते हुए कहा कि इस रैली से क्षेत्र में सांप्रदायिकता दंगा फैल सकता है। हालांकि सुनवाई के दौरान bhajpa के वकील ने अपना पक्ष रखते हुए कहा कि संविधान सभी राजनीतिक पार्टियों को देश के किसी भी क्षेत्र में रैली आयोजित करने का अधिकार देता है तथा bhajpa शांतिपूर्वक रैली का आयोजन करेंगी। यदि इस दौरान कोई भी अप्रिय घटना होती है तो उसका प्रबंध राज्य सरकार और पुलिस प्रशासन को करना चाहिए। हालांकि bhajpa की सभी दलीलों के बावजूद न्यायालय ने स्पष्ट तौर पर 7 दिसंबर को रथ यात्रा करने पर रोक लगा दी। वहीं कूच बिहार के पुलिस अधीक्षक से 21 दिसंबर तक इस मामले में एक गोपनीय रिपोर्ट सौंपने के आदेश दिए गए हैं। गौरतलब है कि पश्चिम बंगाल में कुल 42 लोकसभा सीटें हैं। ऐसे में यदि bhajpa इस रथ यात्रा को आयोजित नहीं कर पाती है तो निश्चित तौर पर bhajpa के वोटों पर एक बड़ा प्रभाव पड़ेगा, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए एक चिंता का सबब बन सकता है, क्योंकि नरेंद्र मोदी किसी भी हालात में अधिक से अधिक सीटें जीतकर एक बार फिर से 2019 में प्रधानमंत्री बनना चाहेंगे।